हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। मैं मनीष स्वागत करता हूं एक बार फिर से आपका अपने यूट्यूब चैनल Examzest में। आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि RRB की जो रिक्रूटमेंट अभी जारी है, एमआई कैटेगरी के जो एग्ज़ाम है हो चुके हैं, NTPC का एक फेज़ का एग्ज़ाम रह रहा है और अभी ग्रुप बी, ग्रुप डी के एग्ज़ाम की कोई डेट नहीं आई है। अभी कुछ दिन पहले वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जो Railway के चेयरमैन हैं सुनीत शर्मा, उन्होंने जो है अभी बताया था कि जो कोविड का जैसे ही इफ़ेक्ट हल्का होगा तो हम एग्ज़ाम की डेट, एग्ज़ाम का शेड्यूल जो है रिलीज़ कर देंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि जो Railway के एग्ज़ाम अभी तक नहीं हुए हैं तो वो कब तक हो सकते हैं। अगर आप चैनल पर न्यू विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए Railway भर्ती बोर्ड की पल पल अपडेट के लिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप इस न्यूज़पेपर की कटिंग में देख सकते हैं, Railway में भर्ती परीक्षा जल्द होगी। ये जो कटिंग है ये हिंदुस्तान न्यूज़पेपर की कटिंग है और ये दिल्ली के स्टेट से है और इसकी जो डेट है वो पाँच जून है, यानी कि आज ही की डेट में ये जो न्यूज़ है वो पब्लिश हुई है। इसके अंदर लिखा हुआ है कि जो लगभग छत्तीस हज़ार वैकेंसी या रिक्रूटमेंट भरे जाने थे NTPC के थ्रू, उसकी जो रिक्रूटमेंट प्रोसेस है वो जल्दी होगा। कुछ राज्यों में कोविड को अन-, कोविड के कारण अभी लॉकडाउन है, लेकिन बहुत सारे स्टेट्स के अंदर अभी अनलॉक की प्रक्रिया जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। तो उसको मद्देनज़र रखते हुए ये बताया गया है कि इस महीने के लास्ट तक या फिर जो नेक्स्ट मंथ होगा उसके स्टार्टिंग तक आपके जो है एग्ज़ाम शेड्यूल जारी कर दिए जाएंगे। इस नोटिस के अंदर ये भी बताया गया है कि जो NTPC की परीक्षा या NTPC के जो रिक्रूटमेंट लेने का जो भार है जो वो है, तो वो जो बेस है वो RRB चेन्नई को सौंपा गया है। तो उसके नज़रिए से अगर आप देखें तो बीस से पच्चीस दिन के बाद आपका जो है एग्ज़ाम शेड्यूल वो जारी कर दिया जाएगा। और इसके अंदर ये भी बताया गया है कि अगर हम अगर NTPC का एग्ज़ाम जैसे ही सेवन्थ फेज़ का होता है तो उसके तुरंत बाद ही ग्रुप डी के जो हैं एग्ज़ाम के शेड्यूल जारी कर दिए जाएंगे। अभी अभी जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हुई थी उसके अंदर जो चेयरमैन थे उन्होंने कहा था कि हमने सेवन्थ फेज़ तक के जो हैं एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिए हैं, लेकिन ये सब उन्होंने गलत बोल दिया। अभी सिक्स फेज़ के ही जो है एग्ज़ाम कंडक्ट हो पाए हैं, अभी सेवन्थ फेज़ का बचा हुआ है। तो आप ये जान लीजिए कि अब आपके पास जो है बहुत ही कम टाइम रह गया है, दो से तीन हफ्ते ही आपको रह गए हैं। अगर आप ने अपनी प्रिपरेशन को थोड़ा सा ढीला छोड़ रखा है तो आप फिर से उसे टाइट करिए और अपनी रिवाइज, रिवाइज करिए और अपने एग्ज़ाम प्रिपरेशन में लग जाइए। अगर आप वीडियो में, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब चैनल को करना ना भूलें। Thank you.